ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारी बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रू सादर जैसी कृष्ण हमारे यूटूब चेनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारिधर मेंदर शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशिफल यह राशिफल एक अगस्त दोजार बाईस सोमबार का दिन है स्रावन महा के शुकलपक्ष की चतूर्थी ती थी है इस दिन विनायक चतूर्थी का महापरवर है गा तथा स्रावन का सोमबार रहेगा तो सब से पहले आपको और आपके पूरे परिवार को स्रावन सोमबार की बहुत बहुत शुपकामनाई और वधाईया भगवान भोलेना तथा माता पारवती का भरपूर आशिरवाद आपके जीवन पर सदेव बना रहे आप सभी सुखी रहें, स्वास्त रहें, व्यास्त रहें और मस्त रहें पूरुबा फालुगनी नामक नक्षत्र होगा, तथा सिंग राशि में चंद्रमा विराजित रहेंगे दिशासुल के अगर हम बात करें तो पूरुदिशा में रहेंगे इसलिए पूरुदिशा की यात्रा करना नुकसान दाई साबित होगा अगर किसी कारणवस पूरुदिशा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा अवश्यक हो तो दरपन में अपना चेहरा देख करके यात्रा आरंब कर सकते हैं राहुकाल जो की प्रातह साड़े साथ बजे से शुरू हो करके नो बजे तक रहेगा राहुकाल के दोरान कोई भी शुबिया मांगली कारिक्रम आपको संपन्न नहीं करना चाहिए हाला कि राहुकाल का निर्णे आप अपने ख्षेत्र के पंचांग अत्वा केलेंडर के अनुसार कर सकते हैं क्योंकि रहुकाल कई छेतरों में माना जाता है और कई छेतरों में नहीं भी माना जाता है दैनिक ग्रह गोचर के दी हम बात करें तो ग्रहो के राजा सूरी देव जो की करक राशी में वहें चंद्रमा सिंग राशी में मंगल ग्रह मेंस राशी में बुद्ध ग्रह सिंग राशी में देव ग्रुब रहस पती जो की मीन राशी में, शुक्र ग्रह मितुन राशी में, शनी डेव मकर राशी में, राहू ग्रह में इस राशी में तथा केतु ग्रह तुला राशी में विराजित रहेंगे। अब हम आपको मेश से लेकर के मीन सभी बारा राशी वालों का देनिक राशी पल पता ने जा रहे हैं। हबारे इस ग्यानवर्दक वीडियो को अन्तितक जरूर देखेगा और अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेश राशी की। आपका देन शुफलदाई सावित होगा, आपका भागिशाली अंक नो होगा, भागिशाली रंग आपका लाल होगा। अब हम बात करते हैं व्रशब रासी की। राजनितिक तथा सामाजी कारियों के प्रती आपका रुजान बढ़ेगा। और कुछ शुबह उसर भी आपको करिक्षितर में प्राप्त होंगे, नए वाहन के खरिदने संबंदित योजना बनेगी। यदि आपने उधार पैसा दिया है, तो पैसा वापस मिलने से आर्थिक समस्या का समाधान हो जाएगा। विध्यार्तियों को अपनी पढ़ाई में और अधिक ध्यान देने की आउशकता है। मित्रों के साथ घुमने पिरने तथा मन और अंजन में अपना समय व्यर्थ नस्ट न करना चाहिए। इससे आपके महत्तुपूर्ण काम अटक सकते हैं, रुख सकते हैं। और उपाई के रूप में यदि आप चने की डाल का दान किसी भी गरीब व्यक्ति को करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा। आपका भागिशाली अंक पांच होगा, भागिशाली रंग आपका सफेद होगा। अब हम बात करते हैं मिथुन राशी की। आज आप रोज मर्रा की जिन्दगी से हट करके दिन चरिया में कुछ नया पन लाने का प्रयास करेंगे। इससे आपकी मानसिक वा शारीरिक ठकावट दूर हो जाएगी। तथा एक नई उर्जा का प्रभा अपने अंदर आप महस अर्थिक व्यवस्ता में सुधार होगा, दिन आपका बहुत उत्तम साबित होगा। और उपाई के रूप में भोजन में हरी सबजी का उपयोग करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा। आपका भागिशाली अंक नो होगा, भागिशाली रंग आपका ओरेंज होग अब हम बात करते हैं करकराशी की, आज कुछ महत्वपूर्ण तथा उच्पद आसीन व्यक्तियों के साथ आपकी मुलाकात होगी, लंबी चर्चा होगी और जो चर्चा होगी आगे चल करके आपको ही फाइदा देगी, और विरोधी आपके सामने परास्त हो जाएंगे, को अब हम बात करते हैं सिंग रासी की, घर के संबंदिक कुछ कार्य योजना आपकी तयार होगी, नया घर आप खरीद सकते हैं या नई प्रापर्टी आप खरीदने के बारे में वेचार विमर्ष करेंगे, धार्मी कार्यों में आपकी विशेश रुची रहेगी, परिवार क अधिक्तम समय आपका व्यतीत होगा, आर्थिक इसीती बहतर रखने के लिए बजट बना करके आपको चलना आवश्यक होगा, और उपाई के रूप में यदि आप मसूर की डाल का दान किसी भी गरीब व्यक्ति को करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा, आप आपका भागिशाली अंक तीन होगा, भागिशाली रंग आपका पीला होगा, अब हम बात करते हैं कन्याराशी की, कोट कचेरी के मामलों में आपको फायदा होगा, और मानसिक तनाव से आपको मुक्ति मिलेगी, रिष्टेदारों के किसी विवात पूर्ण मामले में आपक आपकी उपस्तिती निरनायक रहेगी, आपकी बुद्धिमानी चतराई वा सूजबूच की तारीफ होगी, लोग आपकी प्रसंसा करेंगे, आपको मैन तथा सम्मान भी प्राप्त होगा, और उपाय के रूप में गाई को गुड़ खिलाना आपके लिए शुफलदाई जैसे आपको अवश्य ही अच्छी सूजबूच तथा सोच विचार की ख्रमता प्राप्त होगी, घर में कोई मैंगली कारिक्रम संपन होने की योजिना बनेगी, तथा रिस्तेदारों की आबाद रही बनी रहेगी, और उपाय के रूप में किसी भी ब्राम्भन को या साध चिक रासे की, धार्मिक कारियों में आपका विशेस रुजहान रहेगा, तथा समाज में लोग आपको पसंद करेंगे, आपका रुद्बा बने रहेगा, और लक्ष के प्रती आप एकागर चित रहेंगे, सफलता आपको वश्य ही प्राप्त होगी, नया वाहन, नई वस्त सलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंग छे होगा, भागिशाली रंग आपका नारंगी होगा, अब हम बात करते हैं धनुराशी की, इस समय शारीरिक और मानसिक सुकून पाने के लिए धार्मिक और आध्यात्मिक कारियों में आपका रुजहान रहेगा, ध्यान से पढ़कर के ही आपको हस्ताक्षर करना चाहिए, उपाई के रूप में घर से निकलते समय कोई भी मीठी वस्तु खाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक आठ होगा, भागिशाली रंग आपका लाल होगा, अब हम बात करते हैं म पकर राशी की, आज किसी जर्वत मन मित्र की साहिता आपको करनी पड़ेगी, और ऐसा करके आपको बहुत मानसिक शांती प्राप्त होगी, और अध्यान रत बच्चों को अपनी महनत के मरोवांचित परिडाम हासिल होगे, जिसे उनका होसला और आत्मिश्वास और अधिक बढ़ने वाला है, उपाई के रूप में, यदि आप शंकर भगवान के मंदिर में काले तिल और गुड का दान करेंगे तो आपका डिन शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक एक होगा, भागिशाली रंग आपका हरा होगा, अब हम बात करते हैं कुम्भ इस समय ग्रह गोचर आपके अंडर भरपूर मनोबलव आत्म इश्वास पेदा करेंगे, सामाजिक रूप से आपकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी, लोग आपको पसंद करेंगे, आपको नोकरी में नया आप काम नई जम्मेदारी मिलने का योग है, पदो नती भी आपको प्र आपका भागिशाली अंक चार होगा, भागिशाली रंग आपका पीला होगा, अब हम बात करते हैं मीन राशी की, आज दिन चरिया में परिवर्तन लाने के लिए अपनी रुची पूर्ण कारियों में आप समय व्यतीत करेंगे, इससे आपको खुशिया प्राप्त होगी, पारिवारिक माहुल सकारात्मक रहेगा, ससुराल पक्षि से कोई खुशी भरा समाचार आपको प्राप्त होने वाला है, उपाय के रूप में यदि आप हल्दी का टीका लगा करके घर से निकलेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक स साथ होगा, भागिशाली रंग आपका आस्मानी होगा, तो मित्रो या बारा राशी का देनिक राशी भल और उनको करने वाले उपाय तथा भागिशाली अंक और भागिशाली रंग हमने आपको बताए हैं, हमारे इस ग्यान वर्दक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों क को शेर करिएगा, लाइक करिएगा, कमिन करिएगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्य कर लिजे, आपको और आपके पूरे परिवार को साधर जैसी क्रश्न, साधर धन्यवाद